हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम देखेंगे कि airtel payment bank में आप किस तरह से upi id को चेंज कर सकते हैं। दोस्तों जब आप upi id को चेंज कर रहे होते हैं तो यहाँ पर आपको कौन सी प्रॉब्लम आती है और आप इन्हें कैसे फिक्स करेंगे। जैसे कि आप अपना जब upi id change कर रहे होते हैं तो वहाँ पर लाइक लिख के आता है इनवैलिड upi id या फिर this upi id already exist. तो आप इस तरह की प्रॉब्लम को कैसे ठीक भी करेंगे, हम सब कुछ आज की इस वीडियो में आपको दिखाएंगे। और दोस्तों आप जैसे ही airtel payment bank को आप ओपन करेंगे तो इस तरह से इंटरफेस आएगा। यदि आप अपडेट नहीं किए हैं तो आप अपडेट कर लीजिए। आप airtel payment bank में आप वॉलेट के ऑप्शन पर डायरेक्ट क्लिक करके यहाँ से जा सकते हैं। और यदि आप यहाँ से नहीं जाना चाहते हैं तो उसके लिए भी मैं आपको बताऊंगा कि आप फिर कैसे जाएंगे आप airtel payment bank में, क्योंकि दोस्तों आप एयरटेल upi id को वहीं से चेंज कर पाएंगे। आप देख सकते हैं यहाँ पर नीचे हमारी एयरटेल upi id है। और दोस्तों ये हम आ गए हैं airtel payment bank के पेज पर, जो कि एयरटेल ऐप है, वहीं पर आपको airtel payment bank देखने को मिलता है। यहाँ पर आप अपने प्रोफाइल पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर सीधे आप बैंक प्रोफाइल पर आप क्लिक कर देंगे तो यहाँ से भी आप airtel payment bank के पेज पर आ जाते हैं। अब चलिए मैं आपको एयरटेल में upi id को चेंज करके दिखाऊंगा किस तरह से आप एयरटेल की upi id को चेंज करेंगे। आपके नाम से कितनी upi id बनी है, यदि आप ये भी जानना चाहते हैं, देखना चाहते हैं तो आप इस वीडियो को बिल्कुल भी मिस मत करिए। आप स्टेप बाय स्टेप सब कुछ देखिए, आप सब कुछ पता कर पाएंगे। तो चलिए देख सकते हैं आप दोस्तों, यहाँ पर हमारा upi id खुल के आ चुका है। यहाँ पर हम जैसे ही upi id पर जैसे क्लिक करते हैं, एरो के निशान पर जैसे ही क्लिक करते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर हमारा कौन सा बैंक लिंक है, ये चीज़ पता चल रही है। बट दोस्तों हमें चेंज करना है अपनी upi id को, तो आपको क्या करना पड़ेगा, यहाँ से आपको दोस्तों यहाँ पे क्रिएट न्यू upi id पर क्लिक करना होगा। अब यहीं पर आपको मेजर मोस्ट मेजर प्रॉब्लम आएंगी दोस्तों। तो चलिए मैं आपको दिखा देता हूँ कि किस तरह की प्रॉब्लम आती है, आप उन्हें कैसे फिक्स करते हैं और आप फिर किस तरह से अपनी न्यू upi id बना पाएंगे, चेंज कर पाएंगे। दोस्तों यहाँ पर अब हम अपने न्यू upi id यहाँ पे डालेंगे तो आप बोल सकते हैं कि आप एक दूसरी upi id बना रहे हैं। यहाँ पर आपकी एक upi id बनी हुई है ऑलरेडी, आप अपनी दूसरी upi id बना रहे हैं। और दोस्तों आपकी एक upi id change भी हो जाएगी और यहाँ पर आपको बार कोड भी मिल जाएगा, जिसके थ्रू आप जो है तो स्कैन करके पैसा रिसीव कर सकते हैं। और दोस्तों आप इस upi id के थ्रू आप किसी को भी पेमेंट भी कर सकते हैं, रिसीव भी कर सकते हैं। तो चलिए हम बनाते हैं अपना upi id। और मैं आपको बताना चाहूँगा कि यदि आपको किसी भी तरह की यहाँ पर upi id बनाते टाइम आपको प्रॉब्लम हो रही है तो अब आपको इस प्रॉब्लम को फिक्स कैसे करना है, तो मैं आपको बता दूं दोस्तों कि यहाँ आपको एक ऐसी upi id को चूज़ करना है जो airtel payment bank में पहले upi id वो बनी ना हो, यानी आपको एक यूनिक upi id को चूज़ करना होता है। यहाँ पर जो आप अंक डालते हैं, जैसे कुछ भी नाम डाल सकते हैं, एट द रेट एयरटेल तो अपने आप ले लेगा। यहाँ पर आप जो भी कुछ भी डालते हैं तो बिल्कुल यूनिक होना चाहिए, जो कि पहले से ना बना हो। जैसे आप देख सकते हैं यहाँ पे हमें बार कोड मिल गया है और हमारा upi id बन गया, क्योंकि हमने बिल्कुल यूनिक डाला था। हालांकि यहाँ पर यदि आप कुछ और डाल सकते हैं, अपने मन मुताबिक आप कुछ भी सोच सकते हैं, आपकी सोच पर है आप क्या डालना चाहते हैं, बट उस तरह की upi id पहले ना बनी हो। अगर आप देखना चाहते हैं कि हमारी upi id बनी कि नहीं, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये हमारी जो अभी बनाया हूँ तो ऊपर वाली upi id बन चुकी है। तो ये दूसरी upi id है।
तो यहाँ से आप देख पाते हैं कि मोर upi id पर जैसे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आपके नाम पर कितनी upi id बनी हुई हैं। तो दोस्तों यहाँ पर आप नीचे क्रिएट न्यू upi id है, यहाँ से भी आप क्रिएट कर सकते हैं जाकर एक और upi id। लेकिन मैं आपको बता दूँ यहाँ पर यदि आप दो से अधिक upi id create करने जाते हैं तो दोस्तों यहाँ पर आपको किसी एक upi id को डिलीट करना होता है।